पूर्ट पूर्ड पूर्ट पूर्ड पूर्ट पूर्ड पूर्ट पूर्ट है अग्जी जैसा कि आप सभी जाते हैं आज कल हम टॉर्म वन क्लास 10 की इंग्लिश यहां पर डिसकस कर रहे हैं फिलहाल हम CBSE क्लास 10 की बुक First Flight के MCQs डिसकस कर रहे हैं इसके Third Lesson His First Flight का एक पार्ट हमने पिछली वीडियो में किया था आज हम Second Part में इसको Wind Up कर देंगे अगर आप इसी तरीके के Exclusive MCQs बाकी Lessons के लिए भी चाहते हैं तो आप ऐसेShout.com पर जाकर चेक कर सकते हैं पिछले पार्ट में हमने देखा था कि किस तरीके से सीगल की मा अपने पैर में पकड़कर एक फिश को टियर कर रही थी जिसे देखकर सीगल की भूख और ज़्यादा बढ़ जाती है गा, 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 he cried begging her to bring him some food. Bird ने अपनी language में बोला कि प्लीज मुझे भी कुछ खाने को दे दीजे Gakula, she screamed back derisively. Maa ने थोड़ा जोड से और चिला कर कहा कि मतलब उन्होंने ये वर्स दिये हैं, इसका मतलब कहीं न कहीं होगा कि तो फिर उड़कर यहां आओ और खालो But he kept calling plaintively. लेकिन वो फिर भी बड़े धीमे स्वर में बोलता रहा कि प्लीज मुझे भी दे दो कि मैं नहीं आ पा रहा, उसका मतलब ये था And after a minute or so, he uttered a joyful scream. लेकिन कुछ ही मिन्टों के बाद वो बहुत ही खुशी से चिलाया खुशी की वज़ा क्या थी? His mother had picked up a piece of the fish and was flying across to him with it उसने देखा कि मा फिश का एक टुकड़ा अपनी चोंच में पकड़ कर उसकी तरफ ही उड़ती हुई आ रहे थी तो वो खुश हो गया क्योंकि वो बहुत भूखा था वो बड़ी उत्सुकता से आगे की तरफ जुका tapping the rock with his feet और अपने पैरों को तेजी से जमीन पर पटकने लगा कि जिस तरीके से छोटे बच्चे करते हैं कि पैर पटक रहे हैं उनकी तरफ जो आ रहा है कि जल्दी आओ जल्दी आओ trying to get nearer to her as she flew across वो जल्दी से जल्दी उस तक पहुँचना चाता था but when she was just opposite to him she halted लेकिन जैसे ही वो उसके सामने पहुँचे तो वो रुख गई her wings motionless उसके wings जो फटफटा रहे थे वो एकदम शान्त होगे the piece of fish in her beak almost within reach of his beak अब जो मा की चौँच में तुकडा था वो बस almost बच्चे की पहुच में ही था अगर वो थोड़ा से जंप करता तो उसे मिल जाता he waited a moment in surprise वो एक शण के लिए रुखा surprise किसले surprise हुआ कि ये सोचकर कि मा रुख क्यों गई है wondering why she did not come nearer and then maddened by hunger he dived at the fish और भूख से पागल होकर वो उस पर जपट पड़ा with a loud scream he fell outwards and downwards into space और एक तेज चिलानी की अवाज के साथ वो बाहर की तरफ गिरा और नीचे नीचे वो space में जाए जा रहा था then a monstrous terror seized him and his heart stood still एक बहुत ही बड़े से डर ने उस पर कबजा कर लिया और उसका दिल जो था वो एकड़म धड़कना बंद हो गया वो रुख गया इसका मतलब क्या था कि वो बहुत ज़्यादा डर जुका था he could hear nothing उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था but it only lasted a minute लेकिन ये सब जो हो रहा था ये कितनी देर के लिए वा केवल एक मिनिट के लिए ही the next moment he felt his wings spread outwards अगले ही शन उसने पाया कि उसके जो पंक थे वो बहार की तरफ निकल रहे हैं fell रहे हैं the wind rushed against his breast feathers then under his stomach and against his wings उसने देखा कि हवा जो है वो उसके breast feathers से गुजरते हुए उसके पेट को touch करते वे और उसके wings के पार तक निकल रही है मतलब कि उसको पता लग गया था किस तरीके से मुझे इस हवा को काट काटके उड़ना है he could feel the tips of his wings cutting through the ear he was not falling head long now अब वो सिर के बल नीचे नहीं गिर रहा था तो इसी passage पे based हमारे ही questions है question 16 15 questions हम पहले ही part 1 में discuss कर चुके हैं i button पर आप उसका link देख सकते हैं did you notice the words derisively and plaintively what part of speech are these आपने notice किया यहां पर यह words थे derisively and plaintively तो इसी पर based आपका question है कि यह जो word है यह English speech का कौन सा part है noun, pronoun, adjective या adverb यह होते हैं adverb इसके पहचान एक तो adverb के पीछे ly लगा होता है दूसरी बात क्योंकि वहां पर बताया जा रहा है यह action को describe कर रहा है तो जो action को describe करते हैं वो adverb होते हैं तो इसका हमारा सही जवाब है d question 17 why did the young seagal utter a joyful scream वो पहले तो इतने plaintively बहुत दी मंदे से स्वर में बोल रहा था डरा हुआ था फिर एकदम से वो खुशे से क्यों चिलाया he felt happy on seeing his mother coming towards him with food in her beak उसने जैसे ही देखा उसकी मां चोंच में खाना लेकर आ रही है तो वो खुशी से चिलाया तो इसका सही जवाब है b question 18 find the correct order in which the sea girl felt the pressure of wind on different body parts पेसेज में आपको मैंने बताया था कि किस तरीके से कौन से body part पर उसे wind का pressure पहले फील हुआ कौन सा बाद में तो आप सारे options को पढ़िए पेसेज में देखे आपको समझा जाएगा इसका part D जो है इसका correct answer है पहले उसको breast feather पे फील हुआ फिर नीचे स्टमक पे उसके बाद wings पे question 19 what do you infer from the statements below नीचे हमें दो statements दी गई है आपको ध्यान देना है इसी type के question हमारे CBSC के sample paper में पूछे गए थे दो statements आपको दे दी जाएगी और फिर आपसे पूछा जाएगा कि यह fact है या opinion है या क्या A B का opposite है इस तरीके के तो वैसा ही सवाल हमने यहां पर लिया है statement A कह रही है a monstrous terror seized him and his heart stood still statement B कहती है he could feel the tips of his wings cutting through the air तो इन दोनों में हमें क्या लग रहा है पहले हम options देखते है option A कहता है statement A is a fact while statement B is an opinion ऐसा नहीं है क्योंकि यह दोनों ही line है हमारे passage में दी गई है दोनों की दोनों fact है अगर आपको fact और opinion को differentiate करना नहीं आता है तो उस पर based दो वीडियो में पहले ही यह डाल चुकी हूँ part 1 और part 2 इन्हें आप कीजिए यह बहुत ही important वीडियो है option B कहता है B adds further to the meaning of A A में जो चीज कही गई है B उसी को और जादा meaningful बनाता है तो यह हमारा सही जवाब है क्योंकि हमें first statement में बताया गया कि एक monstrous terror ने उसको जकड लिया था और उसका दिल विलकुल शान्त हो गया था उसके बाद B बताता है कि वो अपने wings के tip पर महसूस कर रहा था किस तरीके से वो air को काट रहे है तो यहां हमें पता लग रहा है कि B जो है उसको और जादा meaningful बना रहा है C में कहते है statement A is the opposite of statement B ऐसा नहीं है और D भी नहीं है तो इसका सही जवाब होगा B question 20 which line from the passage suggests that he took his first flight successfully पैसे से आपको पता लगा कि यहां पहली उडान उसने भर ली किस lines है या किन शब्दों से हमें यह पता लग रहा है यह हमें पता लग रहा है option C he was not falling headlong now क्योंकि अगर वो headlong गिरता जाएगा गिरता जाएगा तो मतलब कि उसके wings खुले ही नहीं है उन्होंने बोला वो अब headlong नीचे नहीं गिर रहा था इसका मतलब he had taken his first flight successfully सामने answers भी आपको दिख जाएगे आप अपने answers चेक कर सकते हैं अब हम इसके last passage पर आवे हैं इस passage में बताया जा रहा है कि किस तरीके से अपनी first flight was no longer afraid अब उसे कोई डर नहीं था he just felt a bit busy थोड़ा सा उसका सिर चकर आ रहा था then he flapped his wings once and he soared upwards उसने अपने wings को flap किया और फिर से वो उपर की तरफ उड़ गया और वो खुशी में गा रहा है गा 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 his mother swooped past him her wings making a loud noise तेजी से आवाज करते वे वो पूरा का पूरा परिवार वहां उड़ रहा है he answered her with another scream then his father flew over him screaming he saw his two brothers and his sister flying around him curating and banking and soaring and diving उसके तीनों भाइवेन उसके इर्द गूर्द घूम रहे हैं curating कभी आसपर से गुलाई में घूम रहे हैं banking का मतलब होता है एक जैसे प्लेन उड़ रहा होता है और वो पूरा का पूरा तिल्ट हो जाता है इस तरीके से ऐसे उड़ रहे हैं कभी एकदम से उपर जा रहे हैं कभी नीचे आ रहे हैं then he completely forgot that he had not always been able to fly and commended himself to dive and soar and curve shrieking shrilly उस समय वो पूरी तरीके से भूल चुका था कि कभी उसे उड़ना नहीं आता था और अब वो खूब तेजी से उड़ रहा है और खुशी से चिला रहा है वो खुशी से वहाँ पर उड़े जा रहा है इस तरीके से अलग अलग शब्दों में उसको वो बता रहे हैं अब उसके आगे की तरफ जो उसको सी के उपर ग्रीन फ्लोरिंग दिख रही है उसके पैरेंस और ब्रादर सिस्टर वो वहाँ पर उतर गए ग्रीन फ्लोरिंग क्या है जब वो उतरनी लगा तो उसे लगा कि उसके पैर उसमें धस रहे है लेकिन वो थका भी हुआ थो और भूखा भी था इसलिए वो उठ नहीं पाया उसके बाद वो अब नहीं डूब रहा था उसके पैर नहीं धस रहे थे तो इसका मतलब उसे वहाँ पर लैंड करना भी आ गया सब लोग खुशी से चिला रहे थे और बीच-बीच में उसको डॉख फिश खिला रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि वो 24 घंटे से जादा से भूखा था He had made his first flight Question 21 Why are the characters in the above passage screaming and making loud noises सब लोग चिला क्यों रहे हैं वहाँ पर They all are extremely happy on the young seagal's first flight Young seagal की पहली flight की वाजे से वो सभी बहुत खुश है सही जवाब है A Question 22 How did his sibling celebrate his achievement? उसके भाई भैनों ने उसकी achievement को कैसे celebrate किया? They were flying around him, curating and banking and soaring and diving Option C is the correct answer Option 23 एक image based question है जैसा कि हमारे CBSC question bank में और CBSC sample paper में भी दिया गया है आपको ये ध्यान रखना है अगर आप term 1 के NCQs के अच्छे से तयारी करना चाहते हैं आप सभी CBSC के question bank को जरूर prepare कीजिए आपको सभी lessons के solutions sshout.com पर मिल जाएंगे वहाँ जाकर आप search box में type कीजिए question bank ये 4 image हमें यहाँ पर दी गई है यहाँ पर बूचा जा रहा है question number 23 में What do you understand by green flooring in the passage? मैंने आपको explain किया था कि जो समुधर के पानी के ऊपर काई होती है उसको green flooring कहा जा रहा है तो option 2, 3 और 4 नहीं हो सकते इसका सही जवाब है option A C mosses Question 24 He could not rise from the green flooring Mark the incorrect answer from the falling options वो जो green flooring से ऊपर क्यों नहीं उठ पा रहा था नीचे दिये गए में से incorrect option को आपको mark करना है He was lazy, he was hungry, he was tired, he was weak He was lazy is the incorrect answer He was lazy is the incorrect reason for that So option A is the right answer Question 25 When his legs sank into the green sea What was his state of mind in the passage जब green sea के अंदर यानि कि जो green patch था वहाँ पर उसके पैर सिंक करने लगे, डूबने लगे तो उसकी दिमाग के क्या हाल लग थी, कैसी सोच थी उस ताइम He was excited with happiness, frightened, disappointed or demotivated He was frightened, वो डर गया था उसे लगा कि उडान तो मैंने भर लिए, लेकिन अब मैं इसके अंदर डूब जाओंगा तो option B is the correct answer Answers आपके सामने हैं, आप चेक कर सकते हैं इसके अलावा जब आप ऐसेशाओ.com पर जाएंगे तो term 2 के लिए भी हमने यहाँ पर कुछ questions आपको दिये गए हैं जिनके जवाब आपको 22, 30 words में देने होंगे यह आप term 2 के लिए बाद में prepare कर सकते हैं फिलहाल आप इन MCQs पर ही focus कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई